फ्रेंड्स, मैं हूं सुरेश और आज इस video में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं family ID में आप अपनी verified income जो है वो कैसे चेक कर सकते हैं, वो यहाँ पे आप देखेंगे। तो जानकारी शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी छोटी-छोटी जानकारियाँ आप तक आसानी से पहुँचती रहें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आपका जो family ID है वहाँ पे अगर आपकी income verified हो चुकी है और आपको पता नहीं है कि आपकी कितनी income वेरीफाई की गई है जिससे कि आपका बीपीएल राशन कार्ड बन सके। और आप यह भी जानते होंगे कि अगर आपकी income 1,40,000 से लेकर 1,80,000 तक है तो आपका बीपीएल राशन कार्ड बन जाता है। ठीक है, तो अब आपको अपनी income check करने के लिए किसी CSC center पे जाने की ज़रूरत नहीं है। ये video आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे किसी लॉगिन डिटेल की भी ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले आपको Parivar Pehchan Patra की वेबसाइट ओपन कर लेनी है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, मैंने ये Parivar Pehchan Patra की वेबसाइट ओपन कर रखी है। इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप इसे सीधा ओपन कर सकते हैं। जब आप ये वेबसाइट ओपन कर लेंगे तो इंटरफेस आपको इस तरीके से दिखेगा और इसके बाद आपको क्या करना है, ये सिटीजन कॉर्नर है, यहाँ पे आपको जाना है। सिटीजन कॉर्नर पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जब आप सिटीजन कॉर्नर पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन बॉक्स जो है इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पे आपको ये जो आप देख रहे हैं अपडेट फैमिली डिटेल, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जो मैंने ये रेड मार्क किया हुआ है। इसके बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से स्क्रीन दिखेगी, जहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आप अपनी family ID जानते हैं। अगर आपको अपनी family ID पता है तो आप यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जब आप यस पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो स्क्रीन दिखेगी यहाँ पे इस तरीके से दिखेगी। यहाँ पे आपको family ID डालनी है और family ID देने के बाद में सर्च पे क्लिक कर देना है। जब आप सर्च पे क्लिक कर देंगे तो आपको जो स्क्रीन दिखेगी वो इस तरीके से यहाँ पे दिखेगी। यहाँ पे देखिए मैसेज आया हुआ है, मोबाइल नंबर सेंड ओटीपी। इसके बाद आपको ओटीपी सेंड यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ओटीपी सेंड पे क्लिक करेंगे तो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे सेंड हो जाएगा। ये जो ओटीपी है आपके उस मोबाइल नंबर पे जाएगा जो आपने अपनी family ID में दिया हुआ होगा। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। जब आप ओके पे क्लिक करेंगे तो जो नेक्स्ट पेज रहेगा वो इस तरीके से दिखेगा। आपको यहाँ पे जो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे गया है वो आपको यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद कैप्चा यहाँ पे आपको डाल देना है और वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट स्क्रीन आप इस तरीके से देखेंगे। जो आपकी family ID है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे दिखेगी। यहाँ पे मैंने क्रॉस मार्क कर रखे हैं किसी की प्राइवेसी के लिए तो हम ये दिखा नहीं सकते हैं, तो यहाँ पे क्रॉस मार्क किए हुए हैं। लेकिन आपका जो फॉर्मेट है family ID का वो इस तरीके से दिखेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो मैं माउस ओवर कर रहा हूँ आपको यहाँ पे प्रिंट जो देख रहे हैं आप, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो जो family ID है वो इस तरीके से आपको दिखेगी। यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे डिटेल्स हैं सारी हाइड की हुई हैं, क्रॉस मार्क किया हुआ है, तो ये आप ना समझें कि यहाँ पे कोई फेक दिखाया हुआ है। ये एक सैंपल टाइप मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है। यहाँ पे आपको क्यूआर कोड मिलेगा इस तरीके से, family ID यहाँ पे दिखेगी, मुखिया का नाम दिखेगा, जिला दिखेगा, और यहाँ पे जो है फर्स्ट नेम जो है ये देखिए यहाँ पे सारे नेम आपको दिखेंगे। तो यहाँ पे जो मैंने हाइड किए हुए हैं। अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपकी इनकम कितनी verified हुई है। अगर आपकी इनकम verified हो चुकी है तो ये देखिए FamilyIncome और उसके साथ में verified आपको लिखा हुआ मिलेगा और उसके सामने ही आप देखेंगे कि आपकी इनकम है जो कितनी वेरीफाई हुई है। अगर वेरीफाई नहीं हुई है तो आपको यहाँ पे खाली FamilyIncome ही दिखेगी, verified यहाँ पे लिखा नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपकी इनकम family ID में कितनी वेरीफाई की गई है।